JDU के नवनियुक्त प्रवक्ता राजीव रंजन प्रसाद पटना से दिल्ली में अपना कार्यभार संभाल लिया है, हमारे साथ मौजूद हैं। बिहार की सियासत पे आप JDU का पक्ष दिल्ली में भी रखेंगे और बिहार से तो रखेंगे ही। बिहार में जो नई सियासत है उसमें एक नाम बहुत चल रहा है, Prashant Kishor का। हम शुरुआत वहीं से करेंगे आपसे बातचीत में। कितना प्रभाव डालेंगे? वो दावा कर रहे हैं कि बहुमत आएगा, बहुत सारी सीटें आएंगी अगले विधानसभा चुनाव में।
देखिए, अभी वो अपनी क्षमता का आकलन कर नहीं पा रहे हैं। दरअसल एक चुनावी रणनीतिकार की जो भूमिका है, चुनाव प्रबंधन में कई महत्वपूर्ण अवयव हैं, उसमें एक इलेक्शन मैनेजमेंट में हम मानते हैं कि एक पोल स्ट्रेटेजिस्ट का भी काम है, लेकिन आपको जो काम मिलता है, जिस पार्टी के बड़े चेहरे के नेतृत्व में पार्टी या अलायंस चुनाव लड़ता है, आप उसको निखारने के लिए उसकी जो खूबियां हैं उनको ज़्यादा मजबूती के साथ लोगों तक पहुंचाने का काम करते रहे हैं। और Prashant Kishor जी ने काम, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे और जब उनको प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी ने बनाया, तो उनके चुनावी रणनीतिकार के तौर पर वो भारतीय जनता पार्टी ने उनको सामने लाया। और उसके बाद बिहार में महागठबंधन के चुनावी अभियान की कमान Nitish Kumar जी की जो स्वीकार्यता और लोकप्रियता है, उनको कहीं ना कहीं Prashant Kishor जी उस चुनाव अभियान से जुड़ करके उन्होंने काम किया और उन्होंने अपने काम के जरिए जो उनकी क्षमता थी उसको साबित करने की भी कोशिश की। उसके बाद हिंदुस्तान के कई स्थापित राजनेताओं के लिए उन्होंने काम किया। लेकिन इस बार की जो चुनौती है, खुद को सामने रख करके अगर कोई बड़ा कैंपेन वो करना चाहते हैं तो बिहार में 20 वर्षों का जो ये कालखंड है, दो दशक, इन दो दशकों में आधारभूत संरचना का अभूतपूर्व विस्तार, समाज के सभी तबकों का न्याय के साथ विकास, हर घर बिजली, हर घर पीने का पानी और असंख्य रोजगार, नौकरियां, इसके साथ शराबबंदी जैसा कालजयी युगांतकारी निर्णय। और आज अगर आप देखेंगे तो सेतु, महासेतु, चमचमाती सड़कें, गांव-गांव तक जो सड़कें हैं उनका जिस तरह से विकास हुआ है, उसके बाद कोई भी व्यक्ति इतने बड़े चेहरे और एक विराट आधार है एनडीए का बिहार में, कोई चुनौती का मतलब नहीं है, पचपन परसेंट से साठ परसेंट तक का हमारा वोट शेयर है वहाँ। इसलिए ये बेमानी है, ये कोरी कल्पना और खुद के आकलन में कहीं ना कहीं वो असफल हो रहे हैं।
यानी आप कह रहे हैं कि वो फेल रहेंगे, लेकिन एक तरफ आरजेडी के तेजस्वी यादव पे हमलावर हैं, 40 सीटें मुसलमानों को देंगे ये घोषणा कर चुके हैं, दूसरी तरफ दलितों, महादलितों और महिलाओं पर भी उनकी नज़र है। तो ऐसे में हाल के वक्त में आरजेडी भी बहुत मसलों पे असहज हुई है उनके बयान से, चाहे तेजस्वी यादव पे हमला करने की बात हो या 40 मुसलमानों को टिकट देने की घोषणा की बात हो, तो ये सब दावे आपकी पार्टी को भी असहज करती है।
हम बिल्कुल असहज नहीं है। किसी भी राजनेता को अपने काम करने का जो अधिकार है उस पर किसी का क्या ऐतराज हो सकता है। वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम ये मानते हैं कि बिहार में अलायंस की जो हैसियत है और Nitish kumar जी की जो स्वीकार्यता है, जो उनकी करिश्माई छवि है, वहाँ Prashant Kishor जी की चुनौती बेअसर इसलिए होगी कि कोई जो पूर्व का कोई उनका कोई अनुभव नहीं है राजनीति का, और कोई बिहार में अगर जनता से जुड़े जो सरोकार हैं, जो वहाँ की उपलब्धियाँ हैं, उसमें उनकी कोई भागीदारी नहीं है। इसीलिए जो एक पचपन से साठ परसेंट के वोट शेयर का जो अलायंस है उसको चुनौती देने का सवाल ही नहीं होता।
आरजेडी कहती है बीजेपी की बी टीम है, एनडीए की बी टीम है, तो वो बी टीम है आपके गठबंधन की या बीजेपी की? क्योंकि आप तो बीजेपी के साथ हैं।
नहीं, हम दोनों एक दूसरे के साथ हैं।
जी बिल्कुल साथ हैं।
और सबसे बड़ी बात यह है कि Prashant Kishor जी से आरजेडी को क्या परेशानी है, आरजेडी को Prashant Kishor जी किस नज़रिए से देखते हैं, वो हमारे लिए बहुत चिंता का विषय इसलिए नहीं है कि आरजेडी के नेताओं और कार्यकर्ताओं का पलायन लगातार जारी है।
जी।
तेजस्वी यादव का जनता से और पार्टी के नेताओं के साथ संवाद खत्म होता जा रहा है। एक कवायद उन्होंने शुरू की है, यात्रा कुछ कुछ बैठकें भी कर रहे हैं, लेकिन पार्टी के अंदर निराशा है। Prashant Kishor जी राजनीति के एक नए खिलाड़ी हैं और कोई अनुभव नहीं है, इसलिए ये मुकाबला एक तरफा है।
बी टीम यानी नहीं है आप लोग के।
अब देखिए, अभी वो टीमों की गणना में है या नहीं, अभी ये कहना मुश्किल है।
अभी मुलाकात हुई लालू यादव और Nitish kumar की एक संवैधानिक मसले पे। ऐसी जब मुलाकातें होती हैं तो अटकलें भी तेज होते हैं कि Nitish kumar क्या फिर बदल सकते हैं, ये सब अटकलें चलती हैं। क्या कुछ दम है इन अटकलों में?
ये संवैधानिक प्रक्रिया है।
जी।
सूचना आयुक्तों की नियुक्ति में नेता प्रतिपक्ष की सहमति भी आवश्यक है और इसीलिए इस पूरे प्रकरण से किसी राजनीतिक गठजोड़ या किसी संभावना को मैं पूरी तरह से खारिज करता हूं और ऐसे अफवाहों से सियासत नहीं हो सकती है।
अंतिम सवाल करूंगा सर, केसी त्यागी ने इस्तीफा दिया, निजी कारण बताया, लेकिन ये चर्चा है अंदरूनी सियासी गलियारे में, खासकर JDU और एनडीए के अंदर भी, कि उनके बयानों से बीजेपी सिंक नहीं कर पा रही थी, जो यहाँ मौजूदा सरकार है, चाहे इजराइल के मसले पे बयान हो या फिर लेटरल एंट्री का मसला हो, और अब आप उनकी जगह आए हैं, पार्टी ने आपको नियुक्त किया है, तो कैसे देखते हैं, कैसे अपने आप को सिंक करेंगे सरकार से, या JDU अपने लाइन पे रहेगी?
देखिए, अलायंस में जनता दल यूनाइटेड सत्रह वर्षों से ज़्यादा लंबा साथ हमारा एनडीए के साथ रहा है और हमारे नेता मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी ने बार बार ये दोहराया है कि वो एनडीए के साथ रहेंगे। अब जहां तक केसी त्यागी जी का सवाल है, केसी त्यागी जी का जो पत्र है उसमें उन्होंने उन स्थितियों का ब्यौरा दे दिया है। निजी जो उनकी व्यस्तताएं हैं, जो उनकी मजबूरियां हैं, उसकी वजह से उन्होंने इस्तीफा किया है।